सभी को नमस्कार, मैं डॉक्टर कैलाश स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल में। आज मैं लेकर के आया हूं AMAR CHITRA KATHA की तरफ से प्रकाशित VALMIKI'S RAMAYANA पूरा बॉक्स सेट, जो हार्ड बाउंड सिक्स वॉल्यूम का एक पूरा सेट है, इसका DETAILED REVIEW। इसकी UNBOXING पहले करी जा चुकी है, चैनल पर उसका वीडियो अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसकी UNBOXING मैंने एक काफ़ी बड़े पार्सल की UNBOXING करते वक्त की थी दीपावली के दौरान। दीपावली का जो समय था, दीपावली पखवाड़ा, अक्टूबर से नवंबर के बीच में। और बड़े पार्सल की UNBOXING का जो एक डिसएडवांटेज निकल कर के आता है वो ये आता है कि कुछ प्रोडक्ट्स अनअटेंडेड रह जाते हैं। जैसे कि अभी कल ही मैंने संपूर्ण नागायण इस कलेक्टेड एडिशन का एक बड़े पार्सल का मैंने UNBOXING किया था, जिसमें न सिर्फ ये बल्कि बहुत सारे collected edition, paper back edition वो सब शामिल थे। एग्जाम्पल के रूप में देखिए, एक महा संपूर्ण महारावण भी उसमें था, तो वो मैंने एक अनबॉक्स किया था। तो कल भी ऐसा ही हुआ होगा निश्चित रूप से, कुछ प्रोडक्ट्स जो है वो उन पर नज़र नहीं जाती और वो ऐसे कैसे शेल्फ में पड़े रह जाते हैं। VALMIKI RAMAYANA के साथ कुछ ऐसा ही हुआ और इसका DETAILED REVIEW मैं लेकर के नहीं आ पाया। तो आज मुझे लगा, जब मैंने बड़ा पार्सल मेरा खुद का मैंने UNBOXING देखा कल वाला, तो मुझे लगा कि पहले वाले जो UNBOXING हुए थे क्या उनके सारे प्रोडक्ट्स का DETAILED REVIEW आ चुका है। तो VALMIKI RAMAYANA मुझे सबसे डिजर्विंग प्रोडक्ट लगा जिसका रिव्यू मुझे लेकर के आना चाहिए। VALMIKI RAMAYANA ये जो सिक्स वॉल्यूम्स हैं ये हमको इस बॉक्स सेट में मिलते हैं इस तरीके से। ये एक स्लिप केस है बाय the way, ये देखिए ये एक स्लिप केस है, इसमें ये छः के छः वॉल्यूम, वॉल्यूम वन से लेकर के वॉल्यूम सिक्स इस तरीके से पूरे फिट हो जाते हैं। तो इसको शेल्फ में या अलमीरा में रखना काफ़ी ईजी होता है और अट्रैक्टिव लगता है ये बॉक्स बाय the way देखिए, और, और ईजी हैंडलिंग हो जाती है। तो इंडिविजुअली ये सब हार्ड बाउंड एडिशन होते हैं और इस पूरे बॉक्स में इस तरीके से आ जाते हैं। ये बॉक्स कुछ इस तरीके का दिखता है। <clears throat> राज comics का मैंने काफ़ी रिव्यूज़ वगैरह करे हैं, उनके जो कलेक्टेड एडिशन आते हैं, जैसे कि राज comics बाय मनोज गुप्ता जी की तरफ से प्रकाशित इस संपूर्ण नागायण को ही देख ली जाए तो हमें इस तरीके का कोई बॉक्स सेट या स्लिप केस नहीं मिलता है। राज comics बाय संजय गुप्ता जी थोड़े इस बार डिफरेंट टेक लेकर के आए और उन्होंने इसी तर्ज पर ये देखिए हमें काफ़ी सारे कलेक्टेड एडिशंस दिए विद स्लिप केस कवर। देखिए ये एक विद स्लिप केस कवर है, सिटी विदाउट ए हीरो, और ऐसे काफ़ी सारे कलेक्टेड एडिशन हमको देखने को मिले संजय गुप्ता जी की तरफ से। और जब मैंने उनके प्रोडक्ट्स देखे थे, जैसे ये जो यूवी ग्लोस है या इस तरीके की जो एक नया इनोवेशन या देखने को मिलता है, वो मुझे AMAR CHITRA KATHA के याद दिलाता है। चाहे मैं MAHABHARATA की बात करूँ, RAMAYANA की, या अदर कुछ और AMAR CHITRA KATHA के जो, जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी बात करूँ। इवन संजय गुप्ता जी के भी मैंने कुछ लाइव वीडियोज़ या आ, कुछ वीडियो सेशन देखे हैं, तो उनकी शेल्फ में मुझे AMAR CHITRA KATHA के प्रोडक्ट्स ज़रूर दिखते हैं। तो अच्छी कोई चीज़ है तो उससे इंस्पिरेशन लेना एक अच्छी बात है और अपने प्रोडक्ट को अप टू the mark बनाना और भी अच्छी बात है। खैर, तो अगर बात करें इस प्रोडक्ट की, VALMIKI RAMAYANA वॉल्यूम वन से लेकर के वॉल्यूम सिक्स, इसकी बात अगर हम करें और MAHABHARATA की बात ना करें तो ऐसा एक संभव नहीं होगा, क्योंकि सबसे पहला जो मैंने इस तरीके का बॉक्स सेट ख़रीदा था AMAR CHITRA KATHA की तरफ से, वो था MAHABHARATA। थ्री वॉल्यूम था, इसमें सिक्स वॉल्यूम है, बट हाँ उसके जो वॉल्यूम थे वो काफ़ी थिक थे। इनके दो दो वॉल्यूम के बराबर एक वॉल्यूम आप मान सकते हो, रफली, मतलब रफली आप मान सकते हो। बहुत ही अच्छा कलेक्टेड एडिशन था वो। मेरे द्वारा की गई फर्स्ट UNBOXING थी, अमेजोन से मैंने ऑर्डर किया था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप चेकआउट कीजिएगा उसको। पहली UNBOXING थी मेरी और अब तक का मेरा बेस्ट कलेक्टेड एडिशन है। वो एक ऐसा एडिशन है जिसको मैं रीड कर सकता हूँ अच्छे से। अब आप सोचेंगे कि मैं कॉमिक बुक्स का या चित्रकथाओं का रिव्यू कर रहा हूँ, कोई भी बुक खरीदी जाएगी तो डेफिनेटली वो रीड करने के लिए खरीदी जाती है, लेकिन अगर आप राज comics के मेरे रिव्यूज़ चेकआउट करेंगे तो आपको कई तरीके के इशू उसमें देखने को मिलेंगे। बाइंडिंग को लेकर के हर तरीके के इशू होते हैं, सिर्फ एक राज comics की बात नहीं कर रहा हूँ, दोनों ही जो संजय गुप्ता जी की बात करें या मनोज जी की बात करें, उनमें दोनों में इशू आ रहा है। लेकिन MAHABHARATA में ऐसा कोई इशू मुझे देखने को नहीं मिला। बहुत ही एक अच्छा मुझे कलेक्टेड एडिशन वो लगा, अगर उसको कलेक्टेड एडिशन मानते हैं तो। सेम ऐसा ही उसमें भी था, यूवी ग्लोस वगैरह था, पर इसमें थोड़ा सा ये गोल्डन टच ली हुई है। देखिए RAMAYANA लिखा हुआ, बहुत ही शानदार लिखा हुआ, VALMIKI'S RAMAYANA। AMAR CHITRA KATHA की तरफ से अगर मैं RAMAYANA की बात करूं तो मेरे जो कलेक्शन में है, आपने मेरे वीडियोज़ भी देखे होंगे, मेरे पास TULSIDAS RAMAYANA और VALMIKI RAMAYANA ये दोनों अवेलेबल थी और है भी अभी। VALMIKI RAMAYANA 96 पेजेस के साथ में प्रताप मुलिक जी के आर्ट के में अवेलेबल है मेरे पास में, विद उनका कवर आर्ट भी प्रताप मुलिक जी का है और जो है उसका इनसाइड आर्ट भी प्रताप मुलिक जी का है, वो अवेलेबल है मेरे पास में। उसके भी मैं आपको दे दूंगा लिंक, इसमें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो एक सिंगल इशू था 96 पेजेस का, एक स्पेशल इशू VALMIKI RAMAYANA, और TULSIDAS RAMAYANA थोड़ा सा थिक इशू था, एक हार्ड बाउंड एडिशन था और उसमें 160 पेजेस थे, तो उसमें थोड़े थोड़े फाइव इन वन टाइप की फीलिंग आती है, जो फाइव इन वन आते हैं AMAR CHITRA KATHA के, वैसी फीलिंग उसमें आती है। और उसमें वो फाइव इशू देखने को मिलते हैं, उनके एक अंदर कवर आर्ट वगैरह देखने को मिलते हैं, उनके मैं लिंक दे दूंगा, आप चेकआउट कर लीजिएगा, कई बार मैं रिव्यू कर चुका हूँ उनको। तो तब मुझे ज़रूरत महसूस हुई थी कि यार VALMIKI RAMAYANA थोड़ा सा और डिस्क्रिप्टिव मिल जाता। खैर तो पाठकों का फीडबैक वगैरह मिला होगा AMAR CHITRA KATHA को, और हमको ये देखने को मिला है VALMIKI RAMAYANA। तो एक तरीके से न्यू comics मानी जा सकती है। AMAR CHITRA KATHA की तरफ से जो MAHABHARATA जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, उसमें बयालीस यानी कि फोर्टी टू चित्रकथाएँ थी और उनको फोर्टीन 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 यानी कि चौदह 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 का बत्तीस बत्तीस पेज के थे वो बाय the way, उनका एक ऐसे हार्ड बाउंड एडिशन बनाया गया था ओल्ड आर्ट के साथ में, उसको मतलब रीबाइंड करके नया एक एडिशन बनाया गया था। बट यहाँ जब मैंने इसको देखा VALMIKI RAMAYANA को, तो इसमें कम्प्लीटली न्यू आर्ट और न्यू कलरिंग सब कुछ न्यू है, तो एक नया एडिशन माना जा सकता है उसे। और इसका इंस्पिरेशन जो वो MAHABHARATA ही होगा I think, जैसा मैंने इसका जो कलेवर है, इसका जो आउटलुक है, वो सारा कुछ। प्राइस की अगर हम इसकी बात करें तो दो हज़ार पाँच सौ रुपये, जी हाँ दो हज़ार चार सौ निन्यानवे एग्जैक्टली ये इसका प्राइस है। देखिए इसका स्पाइन भी कितना थिक है और इसमें जो वॉल्यूम्स अवेलेबल हैं उनके नाम भी लिखे हुए हैं, बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड और युद्ध कांड विद उत्तरकांड। तो उत्तरकांड जो है वो युद्ध कांड में ही इंक्लूडेड है, मैं बताऊंगा उसके बारे में भी आपको। तो ये देखिए इस तरीके से काफ़ी अच्छी क्वालिटी के बॉक्स सेट में मिलता है हमको। और ये जो सिक्स इंडिविजुअल एडिशंस हैं सब के सब हार्ड बाउंड में हैं, ये देखिए आप। और इन पे मैंने पहले UNBOXING में भी बता चुका हूँ, पहले UNBOXING कर चुका हूँ बाय the way मैं इसकी। ये देखिए लेज़र कट, जैसे आप संजय गुप्ता जी के जो अभी आजकल comics आते हैं उनके स्लिप केसेज आते हैं, आतंक हर्ता चीज़ आपने देखी होगी, इवन पेपर बैग भी जो आते हैं उनमें आजकल इस चीज़ को फॉलो किया जा रहा है, ऐसा लेज़र कट। और पीछे भी इसमें कहीं ना कहीं ऐसा कुछ होगा है, तो ऐसा लेज़र कट देखने को मिलता है और अच्छी क्वालिटी का आपको हार्ड कवर मिलता है। और आर्ट आप देख लीजिए इस तरीके का है। आर्टिस्ट की मैं बात करूँ तो आपको अलग अलग आर्टिस्ट का काम इनमें देखने को मिलता है। फर्स्ट जो ये है देखिए पार्ट इस तरीके से ये है, ग्लोसी में ये नहीं है लेकिन इसके पेपर काफ़ी थिक हैं। महादेव अभी जो AMAR CHITRA KATHA की तरफ से आया है या फिर जो लेटेस्ट न्यू जो भी AMAR CHITRA KATHA आपने देखी होगी, बढ़िया क्वालिटी का थिक पेपर है बट ग्लोसी नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा। आर्ट न्यू है, कलरिंग बिल्कुल न्यू है। और एक कांड की अगर मैं बात करूँ, जैसे कि बाल कांड की मैं बात करूँ, कवर आर्ट तो आप देख ही चुके होंगे, बहुत शानदार है। प्लस इसमें आपको और भी चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि मैं बताता हूँ धीरे धीरे करके आपको। ये देखिए जैसे कि इसमें जो ये फाइव चैप्टर्स हैं, the beginning, young prince Rama, travelling with Vishwamitra, the great bow of Shiva and glossary. तो ये अलग अलग है, इनकी भी बिगिनिंग का भी अलग से आपको एक पेज मिलेगा, कलरफुल आर्ट, मतलब ऐसा लगेगा कि छोटी छोटी comics हैं उनके अलग से आर्ट है, तो वो आर्ट तो है ही। ये देखिए the beginning कितना सुंदर आर्ट है इसका। आर्ट मुझे बहुत अच्छा पसंद आया, मतलब बहुत ही अच्छे से ट्रीट किया गया है। जैसे MAHABHARATA को ट्रीट किया गया था, खैर उसकी बराबरी करना संभव नहीं है क्योंकि वो हिंदी में भी अवेलेबल है, पर हाँ काफ़ी अच्छे लेवल का ये बनाया गया है। तो आर्ट काफ़ी अच्छा है, शुरुआत से शुरू होता है और VALMIKI RAMAYANA को आधार बना करके इसको बनाया गया है। VALMIKI RAMAYANA, TULSIDAS RAMAYANA, अलग अलग तरीके की RAMAYANA मिलती है, मैं उसकी बात करूँगा आपके सामने। तो ये देखिए इसमें है ना और कुछ रिसर्च किया हुआ है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप देखिए यहाँ पे, ये मैं आपको पेज दिखाना चाहूँगा, मैं मे भी अगर आपको दिख रहा हो तो अच्छे से। ये देखिए the oral tradition. In ancient India students did not have text books और notebooks, very few people could read and write. तो इसमें लिखा है कि जो पहले के जो भी नॉलेज था वो गुरुओं के द्वारा शिष्यों को सिर्फ बोल बोल के ही बताया था। इन्होंने इनको बोला, इन्होंने बोला, इन्होंने बोला, और फिर उनको केयरफुली प्रिजर्व रखना, एक ऐसे योग्य शिष्य का चयन करना जो उसको एज it is याद रख सके, थोड़ा सा उसमें मिक्सअप ना करे, प्योर रखे नॉलेज को, वो है इसमें इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये देखिए केयरफुली सिलेक्टेड स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये इसमें बात बताई है। तो सिर्फ RAMAYANA की स्टोरी नहीं है, इसमें काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी, मैं बताऊँगा इंटरेस्टिंग, मैंने पढ़ी जब मुझे पता लगा। ये देखिए आर्ट का जो लैंडस्केप है वो भी कितना शानदार है, ऐसा लगेगा जैसे बाहुबली टाइप की जो हम फिल्म देखते हैं राजामौली की, तो उस टाइप का लैंडस्केप इसमें देखने को मिलते हैं। आर्ट देखिए, कलरिंग भी क्या शानदार है।
ये देखिए, तो इसमें बिगिनिंग से बिगिन होता है सारा कुछ, कहाँ से ये सेटअप हुआ सारा स्टोरी। ये देखिए आर्ट और कलरिंग सच में लाजवाब है इसकी, पढ़ते इसमें शानदार फीलिंग होती है। नेक्स्ट जो चैप्टर है वो यंग प्रिंस प्रिंस रामा, और देखिए कितना सुंदर आर्ट बनाया गया, मतलब अपने आप में इंडिविजुअल अगर ये कॉमिक बुक होती तो कितना शानदार आर्ट लगता। तो बहुत ही केयरफुली इसको डिज़ाइन किया गया है। AMAR CHITRA KATHA के जो हार्ड बाउंड एडिशन आते हैं, कुछ में मुझे इशू था कि उनमें हमको ओरिजिनल कॉमिक्स के कवर आर्ट नहीं मिलते हैं। MAHABHARATA में डेफिनेटली ये इशू था। MAHABHARATA में फोर्टी टू मैंने आपको बताया कि बयालीस चित्रकथाएँ थी, लेकिन उनके ओरिजिनल कवर आर्ट मिसिंग थे। I don't think वो रजिस्टर कर पाए होंगे कि नहीं, पर ये बहुत शानदार लग रहा है। ये देखिए ब्रह्मा जी बना रखे हैं, और इसका आर्ट आपको सच में डिवाइन फीलिंग देगा। जैसे ही चीज़ कन्वे करना चाहते हैं आर्टिस्ट वैसी होती है। देखिए रामाना रामाज इन्फिनिटी फॉर्म, आर्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मुझे। ये देखिए तो बाल कांड में ये देखिए, वाह वाह, ट्रेवलिंग विद विश्वामित्र, ये कौन सा चैप्टर था, कितने चैप्टर आ गए थे अभी? हम्म, थर्ड जो चैप्टर है, हाँ, स्किप नहीं हुआ, ट्रेवलिंग विद विश्वामित्र, इसमें राम और लक्ष्मण बना के कितना सुंदर आर्ट है, देखिए बहुत सुंदर आर्ट है। और इसी आर्ट को आगे देखिए इस तरीके के पेज के लिए भी यूज़ किया गया है। जो कलेक्टेड एडिशन के अंदर हम जो देखते हैं ना, संजय गुप्ता जी या मनोज गुप्ता जी में येलो या रेड पेजेस देखते हैं, यहाँ पे आप देखिए पेजेस। हालांकि अब थोड़ा इंप्रूवमेंट आया है, संजय गुप्ता जी ने भी हमको जो सिटी विदाउट ए हीरो दिया था उसमें कुछ बना के दिया था, तो ये देखिए ये उस इस आर्ट को मिरर इमेज बना के यूज़ किया गया है। देखिए बहुत शानदार भगवान शिव बनाए हुए हैं, तो बहुत ही अच्छी एडवांस कलरिंग मिलती है। ये देखिए समुद्र मंथन का भी इसमें जिक्र है। ये देखिए वेल रिसर्च है ये, इसमें बहुत अच्छा आपको लगेगा पढ़ने में। The great bow of Shiva, और आप इसका आर्ट देखिए, मतलब आपके जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनको मीट करेगा ये। ऐसा नहीं होगा कि हम मंगाए और हमने कुछ सोचा और निकले कुछ और, ऐसा नहीं है। पेपर क्वालिटी अच्छी है, कलर वगैरह अच्छी है। अब ये देखिए इसमें ना ये बात भी है, जैसे राम की स्टोरी तो चल रही, वो स्टोरी तो हम सबने जान ही रखी है, चाहे बच्चों की स्टोरी हो या कैसी भी हो, स्टोरी तो हमने कई बार पढ़ रखी है। अब ये देखिए यहाँ पे वेपन्स ऑफ एंशिएंट इंडिया, तो आपको इस तरीके की इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिलेगी। देखिए ये देखिए, तो वो एक रिसर्च इसमें मिलेगी, और अभी आगे और कुछ काफ़ी कुछ मिलने वाला है। और ये सीन देखिए कितना एपिक लग रहा है, ये देखिए <clears throat> बहुत शानदार सीन, ये देखिए। खैर तो स्टोरी आगे बढ़ती है बहुत अच्छे इलस्ट्रेशंस के साथ में। कैप्शंस आप देख लीजिए, क्वालिटी, कलर, हर तरह की क्वालिटी नंबर वन है क्वालिटी में ये। खैर स्टोरी आगे बढ़ती है, और पीछे इसमें देखिए ग्लोसरी भी दी हुई है कि जो जो टर्म्स वगैरह यूज़ होती हैं उनके मीनिंग और उनके रेफरेंसेस अच्छे से दिए हुए हैं। बहुत ही वेल रिसर्च बुक बन जाती है। जिस MAHABHARATA, देखिए RAMAYANA अयोध्या कांड, नेक्स्ट पार्ट अयोध्या कांड हमारे हाथ में आएगा। देखिए और जिसमें MAHABHARATA की बात कर रहा था आप सबको अवेयर होंगे, वो ये है, देखिए MAHABHARATA कलेक्टर एडिशन ये है, rupees two thousand nine hundred ninety nine only. ओहो, ये एक्चुअली थ्री थाउजेंड के आसपास इंग्लिश एडिशन है बाय the way, मैं मुझसे गलत निकल गया, मतलब मुझे लगा MAHABHARATA महंगी और RAMAYANA सस्ती, ऐसा नहीं है। MAHABHARATA का प्राइस है तीन हज़ार रुपये और इसका प्राइस है ढाई हज़ार रुपये, तो RAMAYANA सस्ती है। बट हिंदी एडिशन की अगर हम बात करें तो वो बाईस सौ में पड़ती है, तीन सौ रुपये कम में पड़ती है और डिस्काउंट्स अच्छे मिल जाते हैं उस लिहाज से। तो पहला पार्ट है बालकांड, जिसमें भगवान श्री राम के बचपन की जो स्टोरी है, कैसे वो बड़े हुए, कैसे शिक्षा प्राप्त करी, और पूरा सेटअप बिटता है, जो भगवान शिव का धनुष तोड़ा था उसका भी पूरा। सेकंड है अयोध्या कांड वॉल्यूम नंबर टू, और इसमें देखिए फिर वही आपको लेज़र कट मिल जाएगा, अयोध्या कांड लिखा हुआ, और बैक में जो है अयोध्या कांड के बारे में। और इसमें एक एक चीज़ देखिए साफ लिखी हुई है कि ये जो है this book is a part of Amar Chitra Katha's Valmiki's Ramayana box set and should not be sold separately. हालांकि ये सेपरेटली भी मिल जाती हैं क्योंकि काफ़ी पार्ट है इसमें, पर सेपरेटली लिखा हुआ है कि नहीं मिल सकती हैं। ये भी मैं आपको बताना बताना भूल गया था कि बालकांड हो चाहे अयोध्या कांड हो, बैक में उसका एक समरी आपको मिल जाती है। तो मतलब वेल इलस्ट्रेटेड एडिशन है ये, बहुत अच्छा लगता है इसको देख करके। और एक बात मैं और शेयर करूँगा कि अभी जो है ना मॉइस्चर सा एनवायरनमेंट हो रखा है, मतलब कि बाहर मॉइस्चर का एनवायरनमेंट तभी नहीं होता जब बारिश भयंकर हो रही होती है। थोड़ा थोड़ा भी अगर माहौल बनता है ना, जैसे ओस पड़ रही है सर्दियों में या बारिश का ऐसा माहौल हो रहा है, तो जो पेपर बैक एडिशन होता है ना, जैसे मनोज गुप्ता जी की तरफ से मैंने अभी लेटेस्ट मंगाए थे सुपर कमांडो ध्रुव के, तो उनकी हालत दयनीय हो जाती है काफ़ी, मतलब उनके सच में उनके कवर्स गोल गोल से मॉइस्चर पकड़ के घूम जाते हैं, जैसे करोड़ हो जाते हैं। तो उस समय सच में ये है ना, ऐसे हार्ड बाउंड एडिशन जब आप लेके पढ़ते हो तो लगता है कि हाँ ये सच में मतलब थोड़े से अच्छी फीलिंग देते हैं हार्ड बाउंड एडिशन पढ़ने में उस समय में, मतलब आप टेंशन फ्री होकर पढ़ सकते हो। और बाइंडिंग वगैरह इनकी बाय the way काफ़ी अच्छी है। तो ये देखिए इसी तरीके के आर्ट के साथ में हमको दूसरा इनका आ, मिल जाता है हमें अयोध्या कांड। तो अयोध्या कांड में कौन कौन से चैप्टर्स हैं, देखिए काफ़ी चैप्टर्स हैं। Dasharath dilemma, farewell to Ayodhya, Rama's goes into exile, life and death of a king, Bharata's resolve, who will be the king and glossary. और ये ना इनके नाम से पता लगता है, स्टोरी तो I am sure कि हम सभी परिचित हैं ही, लेकिन हर चैप्टर को जिस आर्ट के साथ में शुरुआत कर रहे हैं, देखिए कितनी अच्छी आर्ट है। और आर्टिस्ट का नाम मैं आपको बता देता हूँ, मेंशन है बाय the way, और साबू सरन एंड सुंदरलाल जी, मतलब वो आर्टिस्ट मिलेंगे जो हमको नॉर्मली राज comics वगैरह में नहीं मिलते हैं, पर बहुत शानदार आर्ट है। फर्स्ट पार्ट का मैं आपको आर्टिस्ट बताना भूल गया था, बता देता हूँ आपको आर्टिस्ट फर्स्ट पार्ट का भी। जोहेब अकबर जी, बहुत अच्छे आर्ट बनाए उन्होंने। वॉल्यूम टू अयोध्या कांड। तो अयोध्या कांड का मैं एक एक जो वो कवर है ना बड़ा सुंदर लग रहा है, देखिए। दशरथ डायलेमा, हमें पता था क्या डायलेमा था वो देखिए। और जो आर्ट की क्वालिटी सच में वो शानदार है। जैसे यहाँ पे देखिए सूर्य की किरणें गिर रही हैं इस पेड़ से, तो आपको वो फील होगा कि हाँ वो सूर्य की किरणें गिर रही हैं इस तरीके से। शानदार आर्ट है।
हम सब जानते हैं क्या था, श्री राम का राजाभिषेक होने वाला था, सभी प्रजा खुश थी, लेकिन दशरथ की प्रॉब्लम क्या थी, ये देखिए मंथरा जो थी वो उन्होंने कैकेयी से, खैर स्टोरी सबको पता ही होगी, इसमें तो मुझे तो नहीं लगता कोई स्पॉइलर होगा, पर वो जो संवाद दिखा रखा ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से ट्रीट किया गया है। Ramayana के काफ़ी वर्जन है मेरे पास में, कैंप फायर की तरफ से ग्राफिक नॉवेल्स भी हैं और भी काफ़ी चीज़ें हैं। खैर तो दशरथ और कैकेयी के बीच का संवाद भी दिखाया जाता है, और देखिए बहुत बढ़िया। और इसमें ये भी दिखा रखा है, ये एक सीन है अलग स्टोरी का रेफरेंस, इसमें दिखाया कि अपने वर्ड, अपने वचन को पूर्ण करने के लिए राजा क्या क्या कर देते थे, कि अपना एक अंग काट के दे रहे हैं। ये ये भी शायद स्टोरी आपने सुनी हुई होगी। ये शिबी, जो राजा शिबी थे, ये भी AMAR CHITRA KATHA में कहीं स्टोरी आई हुई है ये, कि पक्षी के बदले में, मतलब ऐसा कुछ था कि अपना खुद का मांस काट के दे दिया था किसी को। तो खैर दशरथ को कन्विंस कर लिया गया है। और देखिए जो भी होता है यहाँ पे पूरे प्रजा पूरे उल्लास में है। अब देखिए इसके आर्ट की क्वालिटी देखिए, क्या शानदार आर्ट। राम का राजा भी होने वाला। अब ये देखिए यहाँ आने, ये मुझे चीज़ें बड़ी अट्रैक्टिव लगी। देखिए the wealth of ancient India, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी गई है बा-, बाकायदा, पूरे तथ्यों के साथ में। ये देखिए पूरे तथ्यों के साथ दिखाया गया कि किस तरीके से इंडिया की क्या रिचनेस थी, क्या था। और यहाँ पे देखिए एक पैनल आप देखेगा फ्लैट कलरिंग के साथ में, ओल्ड आर्ट के साथ में, ये देखिए। और इसका मेंशन भी दिया गया reference, a panel from Amar Chitra Katha title मगस, मगस्थीशियंस। तो वो मतलब ये भी इसमें दिया गया है कि इन्होंने रिसर्च तो करी है, क्योंकि हर तरीके के AMAR CHITRA KATHA रिसर्च से बनती है, तो उन्होंने AMAR CHITRA KATHA का रेफरेंस भी लिया है। तो स्टोरी भी चल रही है और उस टाइम का पूरा फील हमको मिलता है। और देखिए ये घोड़े दौड़ रहे हैं, देखिए किस लेवल का आर्ट आप देख सकते हैं। तो खैर ये संवाद काफ़ी लंबा चलता है क्योंकि बहुत अच्छे से जल्दबाजी में ख़त्म की हुई बुक नहीं लगेगी, ये काफ़ी तसल्ली से इसको ख़त्म किया गया है। फेयरवेल टू अयोध्या, ये देखिए मेरे को तो ना इनकी ये जो ओपनिंग क्रेडिट्स होते हैं ये वो देखने में बड़ा मज़ा आ रहा है। आया था, खैर आ रहा है क्या आया भी था, तो मैं आपको भी शो करना चाहूँगा। ये देखिए फिर से, तो मतलब स्टोरी तो चल ही रही है, वो पूरा प-, परि-, जो संदर्भ है हमारे पास वो यहाँ देखिए, सनातन धर्म the eternal law. ये देखिए थोड़ा सा आपको कैमरे को फोकस करके ट्राई करता हूँ दिखाना। तो ये ऐसी इन्फॉर्मेशन दी हुई देखिए, एंशिएंट इंडिया किस तरह से लोग रहते थे, स्पिरिचुअलिटी और फूड क्लोथिंग भी दिखाएगी, मैं आपको दिखाऊंगा आपको। ये देखिए थोड़ा सा कैमरे को रीएडजस्ट करना पड़ेगा तब मैं आपको अच्छे से दिखा पाऊँगा पूरा। ये देखिए आपको सनातन धर्म में कैसे रहते थे, किस तरीके का था। ये देखिए human are born with four kinds of goals, तो है ना पूरा इसमें वेल इलस्ट्रेट करके दिखाया गया। आगे और भी दिखाएगा, फिर स्टोरी हमारे आगे कंटिन्यू हो रही है। तो उस टाइम के जो संदर्भ थे रेलेवेंट वो दिए गए हैं, लेकिन ज़्यादा बोर भी नहीं करते, एक दो पैनल में निपटाया उनको अच्छे से। देखिए बहुत ही शानदार। तो ये स्टोरी तो हमें पता ही है कि किस तरीके से श्री राम ने अपने पिता के वचन को पूर्ण करने के लिए जो है एक राजपाट त्याग दिया था। और ये पैनल देखिए आपको, तो ये जो उस समय राजा का महल था और जो प्रजा थी वो आपको दिखेगा व्यू कि किस तरीके का ग्रांड व्यू हुआ करता था। बहुत बढ़िया, मतलब वेल ट्रीटेड स्टोरी है, बहुत शानदार कलेक्टेबल है ये। ये देखिए आर्ट की क्वालिटी लाजवाब है, कलरिंग की क्वालिटी लाजवाब है, पेपर क्वालिटी अच्छी है। बस ग्लोसी और होता ना तो मेरे को और अच्छा लगता, पर फिर भी पेपर आपको निराश नहीं करेगा, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का पेपर है। ये देखिए बीच में ये आर्ट देखिए आप, फ्लावर्स हैं, ग्रीनरी है, वहाँ पे सनसेट या सनराइज़ हो रहा है तो उसकी लालिमा जो है ना सूर्य की, वो पेड़ों पे गिर रही है तो वो सारा आपको दिखेगा, तो आपको बिलीव होगा इस तरीके का, किस तरीके का ट्रीटमेंट मिलना चाहिए उसी तरीके लेवल का ट्रीटमेंट दिया गया है RAMAYANA को। देखिए बहुत शानदार। और AMAR CHITRA KATHA का जो एक लीगेसी है उसको फॉलो किया गया है कि सेम टाइप के हम ग्राफिक कैम्प फायर है, अदर ग्राफिक नॉवेल्स भी देखते हैं, पर वो उस तरीके की उनका अलग ट्रीटमेंट मिलता है। ये बिल्कुल आपको AMAR CHITRA KATHA वाली फीलिंग देगा। ये देखिए life and death of a king, क्या क्वालिटी का आर्टवर्क है, वेरी गुड। तो काफ़ी कंफर्टेबल साइज़ है, ये वही साइज़ है जो सर्फ सत्तर वगैरह में जो हमको साइज़ मिलता है मनोज गुप्ता जी की बिग साइज़ में, उससे भी बड़ा साइज़ है और हार्ड बाउंड में बड़ा अच्छा लगता है इसको देखना। राज comics में भी हार्ड बाउंड जो comics आए हैं अभी तक तो बिग साइज़ में कोई सा भी नहीं आया बाय the way, या तो हार्ड बाउंड इस तरीके के आते हैं नॉर्मल रेगुलर साइज़ में, या फिर बिग साइज़ में अभी तक सॉफ्ट बाउंड ही comics आई हैं। तो अभी तक इस तरीके की हार्ड बाउंड बिग साइज़ में comics हमको देखने को राज comics में तो एटलीस्ट नहीं मिली है। कहाँ तक पहुँच गए थे हम? ये देखिए एक और panel, Bharata's resolve, opening art तो गजब के दिए इन्होंने, बहुत बढ़िया दिए इन्होंने। तो इस कलेक्टेड एडिशन को सच में कलेक्टेबल बनाते भी हैं। भरत जी का जो था पूरा एपिसोड वो भी दिखाया गया। ये देखिए अब क्या हुआ, ये कोई आर्ट वो नहीं है, लेकिन इसमें भी इंफॉर्मेशन है। देखिए क्या लिखा हुआ पर पढ़ते हैं, शायद आपको देख बहुत ऊपर लिखा हुआ है, the forest that Rama passed through were full of animals and birds. तो इसमें ये दिखा, फ्लोरा एंड फना आप समझते हैं, थोड़ा साइंटिफिक टर्म आ जाता है। फ्लोरा एंड फना ये दो टर्म आते हैं, बायोलॉजी में टर्म आते हैं। इसका मतलब होता है, फ्लोरा का मतलब होता है किसी भी जगह की जो है, अ, प्लांट्स की डाइवर्सिटी, मतलब कितने विभिन्न प्रकार के जो प्लांट मिलते हैं किसी भी एक जगह। जैसे मैं मान लो जामनगर की बात करूँ, गुजरात की बात करूँ, दिल्ली की बात करूँ, राजस्थान की बात करूँ, तो फ्लोरा ऑफ राजस्थान का मतलब होगा राजस्थान के सारे plants. And fauna, F A U N A जो लिखा हुआ है, उसका मतलब होता है वहाँ के एनिमल्स। तो जो पूरी डाइवर्सिटी बताता है। तो इसमें लिखा है कि राम, जो भगवान श्री राम के समय में उस समय जिन जंगलों में विचरण किया करते थे वहाँ पे कैसा फ्लोरा एंड फना था। तो देखिए इन्फॉर्मेशन है बाकायदा कि ये इस तरीके का बर्ड था, नाम दिखा रहा है, देवदार ट्री मिलते थे, बनियान ट्री, बरगदा ट्री मिलते थे, स्पॉटेड ये है, ठीक है। तो आपको बड़ा मज़ा आएगा, मतलब ऐसा लगेगा कि बहुत ऑथेंटिक आप डॉक्यूमेंट पढ़ रहे हो with this level of art. ये देखिए पीछे पूरा बता रखा है, ब-, बाकायदा नेम है इनके। ये देखिए ये सब उस समय मिलते थे। ये हमारे राम लक्ष्मण किस तरीके का कोई दिया गया। फिर स्टोरी कंटिन्यू है नो डाउट, जिसके लिए हमने बुक ली है, ग्राफिक नॉवल की जो स्टाइल है या comics स्टाइल है। तो राम भरत का संवाद भी होता है।
खैर, तो भरत जी के who will be the king, अच्छा इसका कवर आर्ट मिस हो गया मुझसे कहीं पे। ओके ये देखिए, वाह वाह, who will be the king फिर से। वेल, तो ये वो भरत जी का संवाद है, उसके बीच में एक और आर्ट डाला गया है। स्टोरी आगे बढ़ती है, पेपर क्वालिटी आर्ट क्वालिटी शानदार है। और साथ में अगेन हमें मिल जाती है ग्लोसरी। और इस बार जो ग्लोसरी है ना, सच में मनमोहक है। देखिए मतलब आपको साथ में पिक्टोरियल ग्लोसरी मिल रही है, मतलब ग्लोसरी के साथ में पिक्चर्स भी मिलती है। तो ये आपको कई तरीके का टेस्ट देगा ये जो एक कलेक्टेड एडिशन है, मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ comics का टेस्ट नहीं देगा, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें मिलेंगे आपको। एंशिएंट इंडिया की चीज़ें हैं, ग्लोसरी है, सब कुछ मिलेगा आपको, पूरा रिलेवेंस मिलेगा आपको। नेक्स्ट पार्ट हमारा आने वाला है अरण्य कांड। देखते हैं जटायु जी बने हुए हैं इसमें, अरण्य कांड में क्या क्या होता है। और ये देखिए, I think ये उसमें प्लान हो रहा होगा, क्योंकि देखिए इसमें जो है ना वो आर्ट अभी नहीं है जो कवर में यूज़ किए गए थे हार्ड बाउंड में, लेकिन नाम सबके देखिए, बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड और युद्ध कांड। तो ये बनने वाले थे। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। थर्ड पार्ट हमारे हाथ में आता है अरण्य कांड, और क्या शानदार आर्ट वर्क है, सच आर्ट वर्क बहुत शानदार है। मतलब AMAR CHITRA KATHA का जो MAHABHARATA है ना, मतलब वो आप चेकआउट कीजिएगा, आपको समय मिले तो ज़रूर से। अभी मैं लेकर के नहीं आया क्योंकि बड़ा मुश्किल हो जाता है इनको स्टोर करना, आप समझ गए होंगे कितनी UNBOXING मैंने करी। फिर जब आपको ज़रूरत हो तब सारे रेफरेंस याद करना, क्योंकि जब मैं आपके सामने अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ उसी समय मेरे माइंड में आता रहता है कि ये चीज़ ज़रूरत है, उसकी ज़रूरत है, तो जितना अवेलेबल होता है करवा देते हैं उसको। तो MAHABHARATA में जो पुराने समय के बयालीस चित्रकथाओं को समायोजित किया गया था, उसके डेफिनेटली उनके कवर्स रिमूव कर दिए गए थे, पर वो उस समय की मजबूरी रही होगी, रिस्टोर नहीं हुआ होगा। संपूर्ण नागायण की तरह आपको नहीं होगा कि अगर कवर अवेलेबल हो तो भी अवेलेबल नहीं करवाए गए, तो खैर ऐसा हुआ। और लेकिन RAMAYANA में सारी शिकायतें दूर हैं, और जितनी भी गुड क्वालिटीज़ थी MAHABHARATA में वो सारी आपको उसमें देखने को मिलेगी, बट फिर भी लैंग्वेज की वजह से कनेक्शन का थोड़ा इशू होता है, कनेक्ट नहीं कर पाते हिंदी के पाठक। बहुत ही क्वालिटी का प्रोडक्ट है ये, देखिए द RAMAYANA अरण्य कांड। चलिए चलते हैं आगे। ये देखिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया आर्ट। तो अरण्य कांड है हमारे हाथ में, इसमें ये हमको देखने को मिलेंगे the forest of Dandak, Dandak one, encounter with Rakshasas, the coming of Ravana, where is Sita glossary. तो ये फोर चैप्टर है, then glossary देखते हैं। बहुत बढ़िया, देखिए द फॉरेस्ट ऑफ दंडका, मतलब दंडक वन। देखिए आप, ये एक राक्षस इसमें आता है और यही राक्षस आपको जो इसके बैक में या फ्रंट में जो क्रेट देते हैं, देखिए इस तरीके का जो, जो सिंपल पेज होता है उसमें इसको थोड़ा जूम करके ब्लैक एंड वाइट सा करके दिखा रखा है। तो क्या बनाया है देखिए आर्ट, इसके भी आर्टिस्ट का नाम देख लेते हैं, मिल जाता है तो।
अरिजीत जी, अरिजीत दत्ता चौधरी, अरिजीत सिंह ने भी शानदार आर्ट बनाया है। फिर आर्टिस्ट अलग अलग रहे लेकिन शानदार आर्ट है इस सीरीज़ का, बहुत शानदार आर्ट। कलरिंग मुझे खास के करके बहुत पसंद आई इसकी, कलरिंग जान है इस सीरीज़ की। MAHABHARATA में आपको ऐसी एडवांस कलरिंग नहीं मिलती, फ्लैट कलरिंग मिलती है, लेकिन दिलीप कदम जी का आर्ट वर्क है बहुत शानदार। MAHABHARATA भी आप चेकआउट कीजिएगा, वो भी काफ़ी सुंदर और एंगेजिंग है स्टोरी। तो खैर स्टोरी आगे बढ़ती है। ये देखिए जटायु, स्टोरी तो हम सबको मोर और लेस पता ही है, पर ये जो एक्स्ट्रा थिंग्स है ना वो इनको कलेक्टेबल बनाती है। देखिए ये स्टोरी, ये देखिए ये है मतलब जो हमारे सनातन धर्म के अनुसार जो इन्फॉर्मेशन वो दी गई है, आप पॉज करके पढ़ सकते हैं किस तरीके से मतलब क्रिएशन के बारे में कुछ बता रखा है, जो थ्योरीज है पुरानी की किस तरीके से क्रिएशन हुआ है क्रीचर्स का, बड़ा मज़ा आता है। मतलब वो एक विजडम हमको देखने को मिलती है कि क्या विजडम रही होगी उस समय की। एनकाउंटर विद राक्षसास, चलो ठीक है, इसके जो क्रिएट पेज है ना मुझे उस उस क्वालिटी के इतने नहीं लग रहे, हालांकि बहुत शानदार आर्ट है, पर वो जो पहले के जो थे दोनों कांड उसके में जो, या पहले कांड में जो हमको एक एक का क्रिएट सीन मिला था वो अलग ही मिल रहा था, ज़बरदस्त लग रहा था। खैर ये भी अच्छा है, मतलब भगवान श्री राम गजब लग रहे हैं इसमें बहुत। ये देखिए ये सीन सबको याद ही होगा, पर राक्षसी को वैसा बनाना तो वो एक अलग बात होती है कि सेम वैसा दिखे। देखिए यहाँ पे भगवान श्री राम धनुष चला रहे हैं, देखिए यहाँ पे धनुष हाथ में है तो ये डोरी है इनके हाथ में, धनुष खींचा दो, तो जो कि धागे में झनकार होती है ना वो भी आपको इस आर्ट में देखने को मिलेगी। देखिए वो इफेक्ट भी इसमें है, दिख रहा होगा आपको कि वो जब डोरी हिलती है प्रत्यंचा चढ़ाते हैं जब, वो है इसमें आर्ट। देखिए ये देखिए ओमेंस एंड पोटेंट्स, तो ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है ना, मज़ा आता है इसको पढ़ते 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 आपका माइंड सेट वैसे हो जाता है जैसे आप उस समय के क्या कल्चर था, कैसी क्लोथिंग थी, कैसा फूड था, कैसे क्रीचर्स थे, वो आपको देखने को मिलते हैं, तो बड़ा मज़ा आता है इसको ना। स्टोरी सच में एंगेजिंग है, आर्ट भी ज़बरदस्त लेवल का है देखिए। और भगवान श्री राम युद्ध करते हुए देखिए घायल भी है, ये खून सा निकल रहा है, तो ये ट्रीटमेंट काफ़ी अलग लगता है, क्योंकि हम जो पुराने सीरियल पहले देखते थे वहाँ पे तो जो भगवान श्री राम है, भगवान श्री KRISHNA, उसमें हमको कभी भी वो नहीं देखने को मिलता था कि उनको भी चोट लग सकती है, उनके भी खून वगैरह निकल सकता है। ये देखिए, ये देखिए क्या क्वालिटी है। The coming of Ravana.
इसमें भी कोई अगर बैक स्टोरी होती है तो थोड़ा ब्लैक एंड वाइट से फील लेकर के आती है। इस तरीके के बुक मार्क मिल जाते हैं बाय the way सभी पार्ट्स में। और ये देखिए जटायु ने जब रोकने की कोशिश की थी रावण को, तो जो उनका युद्ध हुआ था, और रावण की बहुत बहुत सारी भुजाएं इसमें दिखा रखी हैं, तो इसमें ये भी दिखा रखा है कि कितना शक्तिशाली रहा होगा जटायु कि उसके लिए इतनी सारी भुजाओं की आवश्यकता पड़ी रावण को। शानदार आर्टवर्क। SITA हरण हो चुका है, वेरी SITA, राम लक्ष्मण खोज में है SITA की। बहुत ही शानदार स्टोरी बनाई है। ये देखिए <laughs> क्या शानदार, मतलब ऐसे राक्षस मैंने पहले एक बार शिव पुराण, मेरे पिताजी को शौक था पुराने ग्रंथों का, तो उनके पास होती थी शिव पुराण इस तरह की जो किताबें, तो मैं मुझे वो इसलिए पसंद आती थी बचपन में ही, पिताजी पढ़ा करते थे तो मैं उनके चित्र देखा करता था। जो भी धार्मिक किताबें होती थी उनमें थोड़े ग्लोसी चित्र आर्ट काफ़ी अच्छा मिलता था। तो जैसे भगवान शिव की बारात वगैरह है तो उसमें ऐसे राक्षस देखने को मिलते थे। खैर बहुत अच्छा आर्ट है। अगेन आपको पिक्टोरियल ग्लोसरी मिल जाती है सब चीज़ों के लिए, जैसे ये लिखा Shatrughan, the son of Sumitra, twin of Lakshmana, सब कुछ साफ साफ लिखा हुआ है, देखिए बड़ा मज़ा आता है। नेक्स्ट पार्ट हमारे हाथ में आएगा किष्किंधा कांड, और ये देखिए फिर से वही ऐड जिसमें कुछ थीम बता रखी है, कवर बना तो रखे हैं लेकिन ये कवर वो नहीं है, पर फिर भी काफ़ी सुंदर आर्ट है यूज़ किए गए। ये भी मैंने मंगवाई है, MAHABHARATA तो है मेरे पास में, भगवत भागवत भी है, इसका भी डिटेल रिव्यू लेके आना बाकी है ना, इतना कलेक्शन हो गया कि देखने समय नहीं मिलता। ये भी मैं कर चुका हूँ, परमवीर चक्र का भी रिव्यू कर चुका हूँ, और एक गीता भी मैंने मंगवाई है, देखते हैं। वॉल्यूम फोर हमारे हाथ में आता है, किष्किंधा कांड, किष्किंधा कांड वॉल्यूम फोर हमारे हाथ में है। देखिए रहा होगा आपको हनुमान जी ने श्री राम और श्री लक्ष्मण जी को आ, अपने कंधों पर बिठा रखा है। वॉल्यूम फोर हमारे हाथ में आ चुका है। बुक मार्क हमारे हाथ में, ये पढ़ते वक्त इसके बीच में रखा। ये देखिए इस तरीके का आपको सेम ही आर्ट हर बुक में ऐसा किया है। यहाँ पे जो पेपर को वेस्ट नहीं किया है कि बजाय बजाय इसके कि प्लेन सा पेपर लगा दिया जाए, येलो हो चाहे कैसा भी हो, उसको भी अच्छे से इस्तेमाल किया है। बड़ा कलेक्टर बना कलेक्टेबल बनाता है इन चीज़ों को। ये देखिए इसमें ये आपको मिलेंगे, इसमें है आर्टिस्ट दुर्गेश वेलाल। तो अलग अलग आर्टिस्ट मिलते हैं, लेकिन गजब का आर्ट और जो इनकी क्वालिटी है या कलर की क्वालिटी है उसने ऐसा महसूस नहीं होने देता कि आर्टिस्ट चेंज हो रहे हैं। तो Vali and Sugriva help in Kishkindha the search of for Sita on the sea shore. देखते हैं कैसे कैसे कवर आर्ट मिलते हैं। वाली एंड सुग्रीव, तो मैं पहले जो ऐड दिखा रहा था आपको उसमें ये आर्ट शेयर किया गया था, तो उस आर्ट को इस तरह के क्रेडिट पेज के रूप में यूज़ किया गया। और ये कवर ही क्यों, देखिए इसके नेक्स्ट पैनल देखिए कितना सुंदर लग रहा है, देखिए आप, बहुत सुंदर।
The story of Kabandha comes in Aranyakanda, तो ये भी मेंशन कर रखा है, कोई भी रेफरेंस है तो उसको भी स्टार बना करके ऐसे नीचे रेफरेंस दिया गया है। बहुत मनमोहक आर्ट बनाया है भाई, बहुत अच्छा आर्ट बनाया है, शानदार है, कलरिंग बहुत शानदार है। ये देखिए माता SITA के आभूषण मिल जाते हैं श्री राम को। उसके बाद में जब संवाद है हनुमान जी वगैरह हैं, ये देखिए। अब ये दिखाई दो, ये ऐसा होता है यहाँ पे ना, जो ये किष्किंधा वगैरह के बारे में इन्फॉर्मेशन, मतलब कि सिर्फ स्टोरीज आगे बढ़ रही हैं, उनमें रेफरेंस आ रहे हैं, ऐसा नहीं है, उसकी धीरे धीरे आपको उस समय जो पर्टिकुलर जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए वो मिलेगी। हाँ, अब आर्टिस्ट चेंज होने लग रहा है। अब पहले पार्ट में जो आर्ट का लेवल था वो इतना लेवल इसका नहीं है, हालांकि सुंदर आर्ट है, कलरिंग अच्छी है, तो वो लेवल आपको नहीं मिलता, फिर भी अच्छा है। हेल्प हेल्ड अप इन किष्किंधा, ये देखिए बाली सुग्रीव वाला भी इसमें इंसिडेंस आया है, किष्किंधा में है तो इसलिए बस। और संवाद काफ़ी दिखा रखे, देखिए बड़े जल्दी जल्दी निपटाए नहीं चीज़ों को, संवाद अच्छे से दिए गए हैं, पढ़ने में आपको मज़ा आएगा। ये देखिए सुग्रीव जी का जो राज्याभिषेक होता है वो सारा दिखा रखा है, सारे इंसिडेंट्स को कवर किया गया अच्छे से। The search for SITA, ये शायद अंगद होंगे निश्चित रूप से, बाली के पुत्र। राम भगवान की आर्मी तैयार हो रही है। और हाँ वाह वाह, ये देखिए ये चीज़ है मिलती है। ये देखिए अब ये है कुछ कलेक्टिबल इसके अंदर, ये देखिए, ये देखिए इसमें ये Sugriva spoke to Vinata the leader of a large troop. तो ये सुग्रीव जी बता रहे हैं आगे कि कैसे कैसे उनको आगे पार करना पड़ेगा और उनके क्या आर्ट दिए हुए हैं। देखिए आप, ये भी कहीं ना कहीं से रिसर्च की हुई होगी। बहुत बढ़िया, ये देखिए, और काफ़ी लंबी इन्फॉर्मेशन है ये, एक्चुअली हमको दी गई है इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक, और सुग्रीव जी के शब्दों में बस उनको थोड़ा थोड़ा बना दिया गया है कि वो बता रहे हैं एक्चुअली हमको। ये देखिए आप, सोमगिरी, नरकासुरा, गजब है यार, ये तो जोरदार इन्फॉर्मेशन। देखिए आप, ये देखिए सुग्रीवास जियोग्राफी, वो पूरा मेंशन है, कोई क्या चीज़ कहाँ पे थी, जो रिकॉर्ड नॉलेज में होता है ना, जगह दिया गया। The first people of India, ये देखिए the first people of India है। तो इस तरीके का ना जो कि AMAR CHITRA KATHA ने जो पूरा ट्रेजर डेवलप करा है इतने सालों में, सिक्सटी से आ रही है, नाइनटीन सिक्सटी से, तो पहले ही काफ़ी रिसर्च हो चुकी है, उस हिसाब से फिर इनके पास अब तो काफ़ी भंडार हो गया है। तो लेटेस्ट बनाया है तो मतलब पूरा तबीयत से बनाया इन्होंने। देखिए the first people of India, Adivasis are the original inhabitants of India. Adivasi means the first habitants.
आदिवासी को नाम आज हम थोड़ा सा ना गलत वे में आ जाता है कि लोग जंगली ऐसा कुछ, मतलब एक सेंस बोलता कोई नहीं है पर समझ लेते हैं, पर यहाँ पे साफ लिखा आदि मतलब एंशियंट, मतलब फर्स्ट जो है। They are nearly seven hundred Adivasi communities living in all over the country. तो मज़ा आएगा पढ़ने में, मतलब इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती है। और फिर आगे हमारी स्टोरी होती है कंटिन्यू, और बहुत अच्छे स्टाइल में इसको, इस स्टोरी का नरेशन किया गया है, मतलब वेल रिसर्च्ड है ये, मानना पड़-, मानना तो पड़ेगा। और Ramayana और MAHABHARATA ऐसे एपिक्स हैं, इन पे तो बहुत रिसर्च हुई भी है, क्योंकि, अ, बहुत सारी तरीके की web series, movies, animation movies वगैरह बनी है, तो रिसर्च होती रहती है। मे बी आगे हमको कोई बहुत शानदार इसके ऊपर कोई मूवीज़ वगैरह देखने को मिल जाए। ऑन the सी शोर, ये देखिए समुद्र तट पे, तो ये वो सीन आएगा जब राम सेतु बनाया जाएगा। खैर, पर इसका आर्टवर्क मतलब बहुत अच्छा है, लेकिन वो फर्स्ट और सेकंड पार्ट वगैरह का आर्टवर्क देखने के बाद इसका इतना उतना जम नहीं रहा। अगेन पिक्टोरियल ग्लोसरी आपके सामने है। As Hanuman prepare to leap over the sea, तो ये वो सीन है जब हनुमान जी पूरा छलांग लगाने वाले हैं। देखेंगे आगे क्या होता है, नेक्स्ट पार्ट कौन सा है। ग्लोसरी भी बढ़ रही है धीरे धीरे, अच्छे से मतलब आपको तबीयत से पढ़ने के लिए बनाया गया है इसको। अगेन फिर वही आर्ट है, देखिए हमने ये आर्ट देखा ही था अभी। Ramayana का नेक्स्ट पार्ट होगा सुंदरकांड, और सुंदरकांड बड़ा फेमस है। तो सुंदरकांड के बारे में सब बोलते हैं कि कंप्लीट Ramayana एक तरफ और सुंदरकांड एक तरफ, ऐसा बोलते हैं, मतलब कि वो काफ़ी ज़्यादा मतलब उससे भरा हुआ है, रोमांच से भरा हुआ है। तो हमारे हाथ में आता है वॉल्यूम नंबर फाइव जो कि है सुंदरकांड। जी हाँ, ये देखिए वॉल्यूम नंबर फाइव है। और अगेन वही यूवी ग्लोस में नाम लिखा हुआ है सिर्फ, अ, सुंदरकांड, और हार्ड बाउंड कवर है, पिच बैक में इसका समरी है। ये डिस्क्लेमर है कि सेपरेटली इसको नहीं सेल किया जा सकता, ये बुक पार्ट है पूरी सीरीज़ का। अंदर हमको आर्ट मिलती है, ये देखिए हनुमान जी का आर्ट शानदार, फ्रंट बैक दोनों तरफ मिलता है। और उसके बाद सुंदरकांड शुरू है, और इसमें ये हैं आर्टिस्ट सुंदरलाल जी। तो सुंदरलाल जी का नाम फिर से आया, यानी कि आर्ट में अब क्वालिटी इम्प्रूव होगी। Hanuman's great leap in the Ashoka Vana, Rama's messenger, a hero is return, four chapter है इसमें। पहला आर्टवर्क हमको देखने को मिला है कि जायंट बनाया है, बहुत बढ़िया। और हनुमान जी जब ये देखिए, अ, वो लीप लेने की तैयारी कर रहे हैं ना, या जो समुद्र को पार कर रहे हैं, तो आपको लगेगा ना, वो फील आता है आपको। क्या शानदार आर्टवर्क बनाया भाई, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही बढ़िया है। देखिए आहा, ये है कलेक्टिबल, इसमें प्लेसेस कनेक्टेड विद Ramayana. तो वो सारा रिसर्च करके, मतलब इसमें काफ़ी टीम ने काम किया है, न सिर्फ आर्टिस्ट ने, कलरिस्ट ने, बल्कि और भी बहुत कुछ हुआ है। रिसर्च काफ़ी अच्छी रिसर्च हुई है। और ये ना वो कहाँ गया वो सीन? वो सुरसा का वो एक जो वरदान मिला होता है कि उनके मुंह में से निकले हुए बिना कोई भी नहीं जा सकता अयोध्या में, तो हनुमान जी एकदम से देखिए अपना रूप छोटा कर लेते, तो वो सीन कैसे क्रिएट किया गया है और मुंह में निकल के बाहर आ जाता है। ये सीन पता ही सबको होगा, लेकिन जो ट्रीटमेंट है ना बड़ा बड़ा जोरदार लगता है। और ऐसे नाइट का सीन होगा तो आपको फील देगा वो, उसकी कलरिंग ऐसी है। डे का सीन होगा तो वैसी फीलिंग देगा। और ये अशोक वन में है मान लो, तो वैसा फील लगेगा कि हाँ वो वो जो आसपास की कलरिंग वगैरह है वैसा लगेगा। और अगर कोई प्रसाद में है ना कि भवन में खड़ा है तो वैसा लगेगा। देखिए ये भवन है और इसके पास में ये हिल्स है, तो बड़ा मज़ा आएगा आपको इसे देखने में। बहुत ही शानदार आर्ट, सच में गजब का आर्ट, गजब की कलरिंग, पेपर क्वालिटी भी बहुत शानदार है। देखिए बस ये ग्लोसी मोड होता तो इसका चार्म कई गुना बढ़ जाता। ये देखिए इन the Ashoka one, ये देखिए चांद लग रहा है कि यहाँ पे मून है, बहुत बढ़िया। देखिए ये सीन है, इसी को मिरर इमेज बना के वहाँ यूज़ किया गया था। खैर ये होता है, इसमें हनुमान जी का अपीयरेंस होगा। Then देख लीजिए आप, शानदार, बहुत ही शानदार आर्ट है, मानना पड़ेगा, मतलब बहुत अच्छे ट्रीट किया गया है। हनुमान जी और माता SITA का इसमें संवाद दिखाया गया है, रामाज मैसेंजर। लेकिन हाँ, अब जो क्रेडिट के जो पेज आ रहे हैं ना उनका इतना वो क्वालिटी नहीं लेंगे, फिर भी ये देखिए हनुमान जी का साइज़ देखिए, माता SITA का साइज़ देखिए आप। तो हनुमान जी जो यकीन दिलाते हैं माता को, बैक स्टोरी बताते हैं, सारा कुछ बताते हैं। देखिए बैक स्टोरी आएगी तो ब्लैक एंड वाइट में आएगी बाय the way. ये देखिए Ramayan, VALMIKI RAMAYANA का बुक मार्क है। स्टोरी आगे बढ़ती है, हम सब परिचित हैं स्टोरी से। ए हीरोज रिटर्न, ये देखिए हनुमान जी की पूंछ में आग लगा दी थी जो वो सीन है इसमें, किस तरीके से उसको ट्रीट किया गया है, कैसे पूरी लंका जल उठती है, दहक उठती है। देखिए houses and places in ancient India, जब बात आती है कि लंका जल गई जो भी, तो उस समय बताया गया किस तरीके से घर वगैरह बनाए जाते थे। तो अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन, मज़ा आता है ना, काफ़ी कलेक्टिबल और ऑथेंटिक बनाता है इस चीज़ को ये। तो फिर से हनुमान जी रिटर्न होते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन लेकर के आते हैं और तैयारी की जाती है किस तरीके से लंका पे कोच करना है और उसको विजय करना है। स्टोरी यहाँ एंड होती है इस वॉल्यूम की। फिर से हमको पिक्टोरियल ग्लोसरी मिलती है। तो ये स्टेप बाय स्टेप इम्प्रूव किया गया है। अगेन वही एड है छः कांड का। नेक्स्ट पार्ट और लास्ट पार्ट जो हमारे हाथ में होगा, युद्ध कांड। बात करते हैं युद्ध कांड की भी। ये रहा भाई युद्ध कांड, वॉल्यूम नंबर सिक्स जो कि लास्ट वॉल्यूम है। <clears throat> बैक में समरी है, डिस्क्लेमर है, और ये देखिए वही एक सेम आर्ट मिरर इमेज बना करके यूज़ किया गया है। और इसमें थोड़े ज़्यादा चैप्टर्स हैं। Preparing for war, battle begins, changing fortunes of war, magic versus man metal, victory in the heart of the sun, Sita's courage and Rama's coronation, Uttarakhand glossary. Arijit ji Chaudhary का इनमें आर्टवर्क है, काफ़ी अच्छा आर्टवर्क है। प्रिपेयरिंग फॉर द वार शुरू हो जाता है। देखिए क्या शानदार आर्ट है, बहुत बढ़िया।
वही पेपर क्वालिटी उसी कलरिंग स्कीम के साथ में स्टोरी शुरू होती है, आगे चलती है स्टोरी। The battle begins. अब क्रेट पेज थोड़े से कॉमन से आ गए हैं, वैसे स्पेशल नहीं रहे जैसे पहले आते थे। तो स्टोरी आगे बढ़ती है। ये देखिए, हीरोज़ ऑफ रामाज आर्मी, तो वहाँ के जो महत्वपूर्ण कैरेक्टर थे उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन दी गई है। Rama's army according to Indian system of numbers, वही बता रखा है इसमें। यहाँ पे एक राक्षसी थी जिसको SITA के साथ में थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर था, ये मैंने सी वी सीरियल में भी देखा था, वो भी इसमें मेंशन कर रखा है। काफ़ी अच्छे संवाद दिखा रखे खैर स्टोरी से तो आप सब परिचित होंगे कि ओवर भी तो सबको पता ही है। तो ये नेक्स्ट क्रेडिट कहाँ गया, ये रहा, changing fortunes of a war. Bookmark हमारे हाथ में है। मैजिक वर्सेस मेटल, युद्ध के दृश्य हैं इसमें। ये देखिए नाइट के सीन होंगे तो ऐसे होंगे, क्या शानदार है भाई, मानना पड़ेगा। हनुमान जी पर्वत उठा के लाए थे, वो सीन भी है इसमें, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। इसको थोड़ा अलग ट्रीट करना चाहिए था मेरे हिसाब से, हालांकि बहुत शानदार बनाया है तो मैं क्या बोलूँ इसके बारे में, पर ये एक एपिक सीन बन जाता है, मतलब इसको एक फुल पेज में बना देते तो और मज़ा आता। खैर स्टोरी आगे चलती है, युद्ध चल रहा है। ये देखिए, victory in the heart of the sun, क्षत्रिय धर्म। देखिए फिर कुछ कलेक्टेबल इन्फॉर्मेशन हमको मिल जाती है, क्योंकि जब हम स्टोरी के गो, से गो थ्रू होते हैं तो कुछ प्लेसेस आते हैं, कुछ नाम आते हैं, हम कंफ्यूज होते हैं और कई बार हम जज भी कर लेते हैं चीज़ों को कि किस तरीके का बिहेवियर किया गया है श्री राम के द्वारा या अदर जो लोग हैं। तो इसलिए इसमें इन चीज़ों की जानकारी दी गई कि क्षत्रिय धर्म क्या होता है। मेडिसिन इन एंशिएंट इंडिया, देखिए मेडिसिन की बात क्यों आई, आयुर्वेद की बात क्यों आई। जब हनुमान जी पूरा पर्वत उठा करके लेके आए तो उसमें क्या था, हर्ब्स थी जो कि मेडिसिन थी, तो वो भी इसमें बता रखा है, काफ़ी अच्छे से बता रहा है। देखिए according to Ayurveda an individual can enjoy good health only if the body mind and soul are properly nurtured. हम पता ही हमको वात पित्त कफ वगैरह, तो एक मतलब आप इसको पढ़ने में समय लगेगा लेकिन मज़ा पूरा आएगा, मतलब पूरी फील आ जाएगी जब आप इसको पढ़ेंगे। Sita's courage and Rama's coronation, बहुत बढ़िया। ये थोड़ा सा काफ़ी मार्मिक पार्ट है इसका। बहुत दशावतार बहुत बढ़िया। देखिए दशावतार, दशावतार भी है मेरे पास में ना, काफ़ी मंगा रखी है AMAR CHITRA KATHAएं, लेकिन रिव्यू क्या पढ़ने पढ़ी नहीं मैं, रिव्यू कहाँ से। तो VALMIKI RAMAYANA भी है, भागवत भी है, दशावतार भी है। दशावतार मैंने श्री KRISHNA में मज़ा आया था मुझे देखने में, श्री KRISHNA में मैंने देखा था दशावतार के बारे में, बहुत मज़ा आया था स्टोरी देखने में। तो ये भगवान विष्णु के दस अवतार हैं। मत्स्य अवतार है, कच्छप अवतार है, वराह अवतार है, नरसिंह अवतार है, वामन अवतार है, परशुराम है, राम है, BUDDha हैं, कल्कि हैं, जो भी हम वेट कर रहे हैं अभी तक।
Krishna अवतार बाय the way. तो ये हैं दस अवतार, बहुत अच्छा आर्ट बड़ा सुंदर अजीब सा लग रहा है, मज़ा आया। तो ऐसी छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन देकर के इस हमारी स्टोरी के जो एक्सपीरियंस को कंप्लीट किया था, मतलब इसको पढ़ने के बाद में आपको आसपास का जो रेफरेंस, अच्छा जो रेफरेंस जहाँ चाहिए वहाँ दिया गया है, वरना ऐसा भी किया जा सकता था कि पूरी स्टोरी एंड करने के बाद एक अलग से चैप्टर अपेंडिक्स ऐड कर दिया था, पर अपेंडिक्स कोई नहीं पढ़ता। काफ़ी बुक्स हैं मेरे पास में, स्टोरी की बात नहीं है, मतलब अदर बायोलॉजी की बुक्स वगैरह भी अपेंडिक्स पढ़ना इतना ईजी नहीं होता। उत्तरकांड, अब देखिए Ramayana जब पूरी एंड हो गई और Ramayana के कई वर्जन मिलते हैं, मैं वही बताऊँगा आपको, पर उत्तरकांड कुछ वर्जन में शामिल नहीं है, खाली VALMIKI RAMAYANA में ही है। तो इसको अलग से ऐसे दिया गया है, जैसे चिल्ड्रन बुक वगैरह आती है ना कि इलस्ट्रेटिव बुक्स आती हैं कि लिखा हुआ है स्टोरी और आपको छोटे छोटे इलस्ट्रेशंस मिल रहे हैं। तो लव कुश का जन्म है या उसके बाद की जो घटनाएं हैं उसको भी अच्छे वेल इलस्ट्रेटेड वे में बनाया गया है, देखिए इस तरीके से, बट ये इस तरह से मिलता है। और देखिए मिनी Ramayana, ये देखिए VALMIKI Ramayana है, Tulsidas Ramayana है, इवन तो मंकी किंग आपने मूवी भी देखी होगी जो चाइनीज़ मूवी है, इसमें लिखा है कि मंकी किंग जो एडवेंचर्स हैं, जो स्टोरी है चीन की, वो भी ऐसा बोलते हैं कि वो हनुमान जी के ही एडवेंचर्स हैं जो वो अगर उन्होंने चाइना में की होंगी, क्योंकि उस समय ऐसा तो कोई भारत, भारत पाकिस्तान चाइना भूटान इस तरीके की बाउंड्री उस समय तो थी नहीं, काफ़ी बड़ा एरिया कवर होता था। तो लगता भी है जब आप मंकी किंग मूवी देखोगे तो फील होगा, मुझे फील हुआ था ऐसा, पर मुझे पता नहीं था ऐसे मेंशन भी है इसमें आएगा। और देखिए इसमें VALMIKI RAMAYANA की बात है, Tulsidas Ramayana की बात है, रामलीला का एक सीन दिखा रखा है, हर साल हमको अलग अलग वेरिएशन मिलते हैं Ramayana के, तो वो दिखा रखा है। ये देखिए सबसे लास्ट का पैनल बहुत शानदार बनाया है, बहुत ही शानदार। It is said that all who read or hear the Ramayana, even a single shloka of it, will be cleansed of all sins and attain a long life, health, happiness and places of Brahmaloka. खैर जो भी लिखा हुआ है, पर सच में ये स्टोरी काफ़ी एंजॉयबल है। Ramayana और MAHABHARATA बहुत बड़े एपिक हैं, जितनी बार इनको ट्रीट किया जाए उतने कम है। इवन देखिए ना, ये Ramayana मेरे हाथ में, मैं भूल ही गया था, मैं इतने से आपको दिखा रहा हूँ बार बार और मैं खुद मेंशन करना भूल गया। ये भी नागराज और सुपर कमांडो ध्रुव की जो राज comics की comics है, इसका नाम देखें ना, संपूर्ण नागायण है। तो एक्चुअली ये Ramayana से ही इंस्पायर्ड नाम है। इवन इसकी स्टोरी भी इस तरीके से लिखी गई है, ये भी नौ नाइन पार्ट है बाय the way इसमें, और इसकी स्टोरी भी इस तरीके से लिखी हुई है कि नागराज और सुपर कमांडो ध्रुव, उसका जो पूरा यूनिवर्स है उसमें नागराज को श्री राम की तरह भविष्य के, और सुपर कमांडो ध्रुव को लक्ष्मण की तरह, और नागपाशा को जो है रावण की तरह ट्रीट करके स्टोरी लिखी गई है। बहुत एपिक है ये भी। तो ये मैं तो भूल ही गया था, मैं बार आपको दिखा रहा था, भूल ही गया था कि इसी से इंस्पायर्ड है। तो Ramayana ने तो कई तरह की स्टोरीज़ को इंस्पायर करा है। तो ये देखिए इस तरीके से ये एंड होती है। पिक्टोरियल ग्लोसरी मैं आपको दिखा चुका हूँ, और इस तरीके से एंड होती है। तो ये हैं छः कांड। ये क्या आंसर है, डिवाइन बीइंग्स ही मैंने सोचा था एक बार ऐड की थी, कार्ड में ली नहीं थी। गोड्स एंड गोडेसेस जो मुझे चाहिए थी वो मैंने ली नहीं, लेंगे बाद में। तो इस तरीके के AMAR CHITRA KATHA अवेलेबल हैं। बहुत सारी मैंने परचेज़ तो कर रखी है, पर पढ़ने का समय काफ़ी कम मिलता है।
तो खैर ये मेरे तरफ से रिव्यू था इस VALMIKI RAMAYANA का। स्टोरी की बात करें तो स्टोरी तो सबको पता ही है किस तरीके से गुजरती, पर कैसा ट्रीटमेंट इसमें मिला है, कैसी इन्फॉर्मेशन ऐड की है, किस तरह से कलेक्टिबल बनाया गया है हर एक हार्ड बाउंड पार्ट है। और अभी जो सच में बता रहा हूँ मॉइस्चर का टाइम चल रहा है ना, तो बुक हाथ में लेने से पहले ही वो होता है कि यार ख़राब ना हो जाए, तो ये सच में हार्ड बाउंड में पढ़ने में बिल्कुल दिक्कत नहीं आती। काफ़ी अच्छे से इनकी बाइंडिंग वगैरह की गई है, मैंने पढ़ के भी देखा इसको। और बॉक्स सेट, चाहे हम RAMAYANA की बात करें, MAHABHARATA की या किसी और की, क्योंकि बुक्स को परचेज़ करना एक अलग बात है, स्टोर करना दूसरी बात है। स्टोर करने में तो आप स्टेक्स के फॉर्म में भी इकट्ठे कर करके पार्सल, जैसे मैं मैंने आपको बताया था कि मैं जियो के कार्टून वगैरह में रखता हूँ, बट उनको स्टोर करना ना मुश्किल होता है। फिर वो कार्टून के ऊपर कार्टून अगर हम रख तो देते हैं एक बार, पर आपको डिज़ायर्ड अगर बुक चाहिए हो तो वो एक दिक्कत आती है। तो ऐसे स्लिप केसेज हैं या जो हार्ड बाउंड ये कवर है ना, ये काफ़ी कलेक्टेबल बनाते हैं। मतलब आप अच्छे से अलमीरा में इनको सीधा खड़ा रख सकते हो राइट वे में, पर ये सारा कुछ उस पर एस्थेटिक पे और अफोर्डेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज पे डिपेंड करता है सारा कुछ, कि आप अफोर्ड कर सकते हो तो। क्योंकि मैं खुद अभी तक अफोर्ड कर सकता हूँ नहीं कर सकता हूँ मुझे नहीं पता, पर अभी तक मेरे में मैं भी ऐसा अरेंजमेंट नहीं कर पाया हूँ कि बुक्स बाकायदा बुक शेल्फ में और उनको निकाल के पढ़ा जा सके, उसको भी अपने हिसाब से अरेंजमेंट करने पड़ते हैं। तो इसी के साथ मैं अपना VALMIKI RAMAYANA का डिटेल रिव्यू एंड करता हूँ। मिलते हैं किसी और वीडियो में, और आप अपने व्यूज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इसमें रिव्यूज़ में कुछ और बातें अगर आपको ऐड करनी हो या कुछ करेक्शन करना हो तो आप इसके लिए मुझे बता सकते हैं कमेंट्स में। अंत तक बने रहने के सभी का धन्यवाद।